Hi guys, good evening. इस रीडिंग में चेक करेंगे आपके पार्टनर का LATE NIGHT THOUGHTS, आज रात की फीलिंग्स क्या है, आज रात को आपके पार्टनर आपके बारे में या आपके रिश्ते के बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या है उनकी ट्रू रियल फीलिंग्स, चेक करते हैं। आज देर रात तक सोच क्या रहे हैं आपके पार्टनर आपके बारे में। ऑल साइंस रीडिंग है, कोई जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, आप सबके लिए है। रीडिंग आपसे मैच हो भी सकती है, नहीं भी हो रहा है तो यस रीडिंग आपके लिए बनी है, क्लेम ज़रूर कीजिए। नहीं हो रही है तो इट्स ओके गाइस, चलो रीडिंग है, इस बात का ख्याल ज़रूर रखिए। तो चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। आपके पार्टनर आज देर रात तक क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, उनका सोच, उनका थॉट्स क्या है आपके लिए, क्या है आपके पर्सन की फीलिंग्स, आज देर रात तक क्या सोच रहे हैं वो आपके बारे में, क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर आज देर रात तक आपके लिए। King of cups, sun, tower, knight of pentacles, four of wands, queen of cups, page of wands और सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। वाह, ब्यूटीफुल एनर्जी। ठीक है, ओके, आज की रीडिंग तो काफ़ी बहुत बेहतरीन होने वाली है, मैं आपको बता दूं बहुत बेहतरीन होगी। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं आपके पर्सन की फीलिंग से। आपके पर्सन ने पास्ट में क्या फील किया है, क्या नहीं किया है। मैं ना आपके पार्टनर का पास्ट की एनर्जी निकालना चाहूँगी एक बार, ठीक है। यस गाइस, मैं निकालना चाहूँगी। इसको देखकर मुझे ये लग रहा है कि मुझे इनकी पास्ट की एनर्जी को निकालना चाहिए ताकि आप क्लियर हो जाओ कि ये आपकी रीडिंग है कि नहीं। ओके, क्योंकि आप लोग डाउट करते हो यार। आपके पार्टनर की एनर्जी पास्ट में क्या थी आपके लिए, या आप दोनों का रिश्ता रिलेशनशिप पास्ट में कैसा था, कैसा था आपका रिलेशनशिप इनके साथ पास्ट में, क्या हुआ आप दोनों के बीच। Nine of swords, queen of pentacles, seven of cups, five of wands. आपका जो रिलेशनशिप है कैसा था इनके साथ। थ्री ऑफ कप्स, इनके साथ आपका रिलेशनशिप कैसा था।
ओके, आप इस पर्सन के लिए काफ़ी सीरियस थे। ओके, यहाँ पर कोई एक पर्सन मुझे काफ़ी सीरियस दिखाई दे रहे हैं दूसरे वाले पर्सन को लेकर। स्टार्ट आप दोनों के बीच फ्रेंडशिप से हुई, या तो फ्रेंड्स के थ्रू आप दोनों मिले। ओके, फ्रेंड्स ने आप दोनों को मिलवाया, किसी पार्टी सेलिब्रेशन में आप दोनों के बीच मीटिंग हुई, या तो फ्रेंड्स के थ्रू आप दोनों करीब आए, मिले, आप दोनों की मीटिंग फ्रेंड्स ने ही कराया। पहले आप दोनों के बीच फ्रेंडशिप हुई, उसके बाद धीरे धीरे आप दोनों लव रिलेशनशिप में चले गए। ठीक है, शुरुआत इन्होंने ही किया, आपको प्रपोज इन्होंने ही किया, ऐसा हो सकता है। ठीक है, आप इस पर्सन के लिए काफ़ी लॉयल थे, ऑनेस्ट रहे हो। ओके, आप इस पर्सन के लिए ना आपने डायरेक्ट फ्यूचर ही डिसाइड कर लिया था, फ्यूचर का ही सपना देख रखा था। आप काफ़ी जेन्युइन लॉयल रहे हो इस पर्सन के लिए। ये पर्सन आपके लिए ओनली वन थे। ओके, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इनके लिए आप नहीं थे, मैं आपको बता रही हूँ आगे। ठीक है, फिर आप दोनों के रिलेशनशिप में ना आपको दर्द काफ़ी ज़्यादा मिला है स्टार्टिंग से। ठीक है, ऐसा नहीं कह रही हूँ कि कभी खुशियाँ ही नहीं रही है, कभी आप खुश ही नहीं रहे हो इस पर्सन के साथ, नहीं, आप खुश रहे हो इस पर्सन के साथ। हैप्पी मोमेंट रहा है आप दोनों का, हैप्पी मोमेंट रहा है आप दोनों का। फ्रेंड्स के ही बीच आप दोनों का मीटिंग हुआ, ऐसा हो सकता है। कई लोगों का यहाँ पर रोमांटिक मीटिंग हुआ है, कई लोगों का हुआ ही नहीं है। सोशल मीडिया के थ्रू आप दोनों मिले और दो बार मीटिंग हुई है आप दोनों का, कुछ लोगों का। ओके, पर इस रिलेशनशिप में आपको खुशी से ज़्यादा दर्द मिला है। दर्द क्यों मिला है? आप दोनों का फाइट होना, आर्गूमेंट्स करना, अंडरस्टैंडिंग ना होना, चीटिंग करना, बातें छिपाना। जितना वर्क आपने किया है इस रिश्ते में उतना सामने वाले पर्सन की तरफ से नहीं मिल पाना, इंतज़ार करना, वेट करना। किसी ने आपको ऑप्शन की तरह लिया या तो आप कंफ्यूज रहे हो इस पर्सन के लिए। आप किसी का प्रायोरिटी बनना चाहते थे, बिल्कुल इनके प्रायोरिटी आपको बनना था। जैसे ये पर्सन आपकी प्रायोरिटी थे, आप भी चाहते थे कि ये पर्सन आपको लेकर सीरियस हो, आपके लिए प्रायोरिटी, आप इनके प्रायोरिटी रहो। आप दोनों के बीच ना लोगों का इंटरफेयर भी काफ़ी ज़्यादा रहा है, बाहरी लोगों का, आउटसाइडर का। आप दोनों के बीच मिसअंडरस्टैंडिंग जो हुई है उसमें आउटसाइडर का भी इंटरफेयर रहा है, फ्रेंड्स का इन्वॉल्वमेंट रहा है, मनी कैरियर आ गया। ये भी हो सकता है कि एक पर्सन फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रांग है, दूसरा पर्सन नहीं है। सबसे बड़ी बात यहाँ पर कोई एक पर्सन दूसरे पर्सन को लेकर सीरियस नहीं था और दूसरे पर्सन सामने वाले पर्सन को लेकर काफ़ी सीरियस था और एक पर्सन नहीं थे। ओके, आपने काफ़ी रोया है, काफ़ी रोए हो आप, आज भी रोते हो, तड़पते हो, आंसू बहाते हो सामने वाले पर्सन के लिए। यहाँ पर किसी एक पर्सन ने अपने पास्ट को भी लाया है। ओके, ऐसे ऐसे वर्ड्स बोलना, कहना, बातें होना जिससे आपके दिल को चुभ जाए, वो आपको काफ़ी हर्ट करता था। जिनके लिए आप इतना सीरियस हो, जिस पर्सन को आपने, जिस पर्सन को आप इतना प्यार करते हो, प्रायोरिटी देते हो, जिस पर्सन के लिए आप सब कुछ करने के लिए रेडी रहते हो, सब कुछ दांव पर लगाने की कोशिश आपने किया है, सब कुछ दांव पर लगाया है आपने, अपनी खुशी की कुर्बानी देते हो, सेक्रीफाइस आपने आप करते हो, ये पर्सन ही आपके प्रायोरिटी थे। आपके फ्रेंड्स, फैमिली से भी काफ़ी आई थिंक आपने ऊपर माना है, रखा है इस पर्सन को आपने। इनके लिए सबसे लड़ना झगड़ना, यहाँ तक अपने फैमिली से लड़ना, फ्रेंड्स से लड़ना, खुद से लड़ना। दिमाग तो आपसे कहता था कि ये पर्सन थोड़े से, यानी कि आपको अंधा भरोसा नहीं करना चाहिए इन पर, ये आपको इतना हर्ट पहुंचाते हैं, ऐसे वर्ड्स कहते हैं। आपने कभी अपना दिमाग का नहीं सुना, हमेशा अपने दिल का ही सुना कि नहीं ये आपके पार्टनर हैं, आप इनसे बहुत प्यार करते हो, भले ये चीटर हैं, भले ये झूठ बोलते हैं, भले आप इनके लिए प्रायोरिटी नहीं हो, भले आप इनका ऑप्शन हो, ये पर्सन प्रायोरिटी अपने मदर को, अपने फ्रेंड्स को, मनी को, कैरियर को देते थे, पर आपने सब कुछ इस पर्सन के लिए सैक्रिफाइस किया, क्या कुछ नहीं किया इस पर्सन के लिए आपने। हो सकता है कि फाइनेंशियली भी आपने काफ़ी हेल्प किया है, सब कुछ किया है इस पर्सन के लिए आपने, सब कुछ कुर्बान करने की कोशिश किया है, पर इन्होंने क्या किया, इन्होंने ब्रेकअप कर लिया, दूर चले गए आपसे, आपको जगल किया, आपको हर्ट पहुंचाया, धोखा दिया या चीट किया। इनके साथ आपका जो रिलेशनशिप है, आपने तो इनको भरपूर प्यार रिस्पेक्ट दिया, पर आई थिंक आपको नहीं मिल पाया। ओके, तो आज जो आपके पार्टनर हैं, मैं आपको बता दूं, ये आपको भूलने की बहुत कोशिश इन्होंने किया है। अब आप कहोगे ये पास्ट के रीडिंग में भी आया है, हाँ आया है और आज भी आया है। ये पर्सन ने आपको पास्ट में काफ़ी ज़्यादा भूलने की कोशिश किया है, एक नहीं हज़ार कोशिश किया है। आई थिंक किसी और के साथ आगे बढ़ के देखे हैं, किसी और से बातचीत करके देखे हैं, थर्ड पार्टी को भी लाया है, पर ये पर्सन आपको नहीं भूल पा रहे हैं, क्योंकि आपसे इस पर्सन को वो मिलता है, वो मिला है जो इस पर्सन ने कभी किसी कभी किसी से इस पर्सन को नहीं मिला, ना ही इनके फैमिली से, नहीं इनके मदर से, नहीं किसी और से। मैं नहीं कह रही हूँ कि इनके मदर इनसे प्यार नहीं करती, बहुत कर, और जो रिलेशनशिप में जो रोमांटिक पार्टनर से चाहते हैं, ओके, जो इस पर्सन ने नहीं देखा अपने लव अपने फ्रेंड्स में, वो आपसे मिला है इस पर्सन को अनकंडीशनल लव। आपने तो बिल्कुल सर पर ही चढ़ा रखा था ना, अपने सर का ताज ही इस पर्सन को बना लिया था। यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड्स से आप दोनों, आप दोनों हस्बैंड वाइफ हो सकते हो, पर ज़रूरी नहीं है। आप दोनों सोलमेट ट्विन फ्लेम हो सकते हो। मैं एक बात आपको बता दूं, जो आपके पार्टनर है आज इस पर्सन को आपके प्यार का, खुद के प्यार का रियलाइजेशन हो चुका है। ये पर्सन समझ चुके हैं कि आपसे ये पर्सन कितना प्यार करते हैं और आप ही इनके परफेक्ट पार्टनर हो। ओके, इनके, इनके दिल में जो जगह है ना, आपने वो बना लिए है, ठीक है। जाने अनजाने में आप इनके दिल तक बिल्कुल पहुंच गए हो। आप जो हो वो <laughs> लाजमी था यहाँ तक पहुँचना, इनके दिल तक पहुँचना, इनके दिल में वो जगह बनाना। रियल में आप इनके हार्ट के क्वीन और किंग हो, ठीक है। और आज इस पर्सन को आपके प्यार का, अपने खुद के प्यार का वैल्यू हो चुका है, ओके। तो अब ये पर्सन आपको अपने सिर का सरताज बनाना चाहते हैं, डेफिनेटली आपको अपना क्वीन किंग बनाना चाहते हैं, आपको अपने लाइफ में वो जगह देना चाहते हैं जो हस्बैंड और वाइफ का होता है, ओके। आपके साथ रिश्ते में शादी चाहते हैं, सेलिब्रेशन चाहते हैं, सक्सेस चाहते हैं। आपके साथ इस पर्सन को बेबी चाहिए, या तो ऑलरेडी आप दोनों का बेबी है, किसी वजह से टावर मोमेंट आई है, पर अब ये पर्सन चीज़ों को सुलझाना चाहते हैं। यानी कि ये जो आई है, जो आप दोनों ने ड्रीम देखा था, और ये जो टावर मोमेंट अनएक्सपेक्टेड आ गई हो तो क्या, क्योंकि ये होना ही था, समझ रहे हैं, ठीक है, ये होना ही था, इनके खुद की भी गलतियां थी और ये होना ही था, तभी इतना ब्यूटीफुल रिलेशनशिप बिखरा। पर अब ये पर्सन दोबारा से बिल्ड करना चाहते हैं, आपके साथ रिश्ते को बनाना चाहते हैं, इतना मजबूत बनाना चाहते हैं कि कभी कोई और तूफान आपके रिश्ते को ना बिगाड़ सके, ओके, आपके रिश्ते की बुनियाद को ना हिला सके। ये इस पर्सन का थॉट्स है। आने में डिले कर रहे हैं या आने में इस पर्सन ने बहुत डिले किया है, पर अब ये जल्द ही आपको मैसेज करने वाले हैं। आज रात को इनकी तरफ से कई लोगों को मैसेज मिल सकता है, ठीक है, और कई लोगों को ऑलरेडी मिल चुका है और कई लोग ऑलरेडी आप दोनों कांटेक्ट में हों। अगर आप दोनों के बीच सब कुछ सही है तो अवेयर रहिए, किसी तरह के कन्फ्लिक्ट से, मिसअंडरस्टैंडिंग से बचिए, ओके, बेवजह के लड़ाई झगड़े से बचिए। तो ये मुझे एनर्जी मिली है। अगर पास्ट में इस पर्सन ने ऐसा कुछ किया है तो अब ये पर्सन आपके लिए मर रहे हैं, ओके, मरे जा रहे हैं आपके लिए, आपको पाने के लिए, आपसे मैरिज के लिए, आपसे यूनियन रीयूनियन के लिए, आपके साथ रिलेशनशिप में सक्सेस के लिए, आपके साथ बेबी तो चाहिए इस पर्सन को।
तो आपके पार्टनर का आज का थॉट्स यही है, आज रात को यही सब सोच रहे हैं आपके पर्सन आपके बारे में। तो ये है गाइज आपकी रीडिंग। लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आई होप आपको कुछ ना कुछ क्लैरिटी ज़रूर मिली होगी, आपके लिए किसी तरह से हेल्पफुल रहा होगा। बाकी अपना खुद का सुने, ठीक है, अपना खुद का डिसीजन लें, अपना खुद का कहा सुने, जो आपका इंट्यूशन कह रहा है उसको फॉलो कीजिए। तो गुड नाइट, स्वीट ड्रीम्स, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। हम्म, बहुत सारा प्यार आप सबको मेरी तरफ से। Bye, love you, good night, take care, okay.